महाराज जी क्या कहना चाहेंगे? आपने जिस तरीके से देखा हिंदुस्तान है, हिंदुओं के साधु संत है, लेकिन समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता खुलेआम पीट रहे हैं।
देखिए, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है और मैं योगी जी से अनुरोध करना चाहता हूँ कि जिन्होंने भी ये गलत हरकत की है, राजू दास जी के साथ मारपीट की है, उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए।
लेकिन अपमान क्यों हो रहा है बार बार हिंदू धर्म का?
क्योंकि हिंदू कमज़ोर है, इसलिए हिंदू धर्म का भी अपमान हो रहा है, हिंदुओं का भी अपमान हो रहा है। कमज़ोर की कौन रक्षा करेगा? तो ये कोई नई बात नहीं है, हिंदुओं का बहुत पहले से चौदह सौ साल से लगातार हिंदुओं का अपमान ही हो रहा है। तो ये कोई नई बात नहीं है, हिंदू तो अपमान सहने के आदी हैं, हिंदुओं का अपमान होता रहता है।
अच्छा, एक तरफ swami prasadmaurya लगातार अपमान कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ पूरे के पूरे मामले पे अखिलेश यादव का मौन समर्थन क्या दर्शाता है?
देखिए, अखिलेश यादव जी तो हिंदू विरोधी लोगों के साथ हैं, वो मुसलमानों के साथ खुलकर हैं और वही swami prasadmaurya को प्रमोट कर रहे हैं कि वो ज़्यादा बदतमीजी करे ताकि जो हिंदू विरोधी वोटें हैं वो उनके साथ आ जाए। ये तुष्टिकरण की राजनीति है, ये बहुत पहले से चल रही है और हमेशा चलती रही है।
अच्छा महाराज जी, सरकार हो, संविधान हो या प्रशासन हो, कहीं ना कहीं जनता में आक्रोश है इनको लेकर। लेकिन अगर बात की जाए, अगर प्रशासन सख्ती करता है तो फिर अदालतें बैठी है, फिर कह दिया जाएगा कि अभिव्यक्ति की आजादी है।
नहीं नहीं, इसके कारण, इससे क्या मतलब है? प्रशासन को अपना काम करना चाहिए, अदालतों को अपना काम करने देना चाहिए। प्रशासन अपना काम कर नहीं रहा, इसीलिए सारी दिक्कत हो रही है। प्रशासन कहाँ कर रहा है? प्रशासन ठीक से अपना काम नहीं करता। प्रशासन सारी गुंडागर्दी हिंदुओं पर दिखाता है, जिहादियों पर तो कभी कुछ करता नहीं है, हिंदू विरोधियों पर तो कभी कुछ करता नहीं है। तो प्रशासन अपना काम करेगा तो इसमें कोई बात नहीं है। अदालत अपना काम करे उससे क्या है? प्रशासन अपना काम इस डर से नहीं करेगा कि अदालत नहीं करेगी, अपराधी को सजा भी नहीं देगा, ये तो बहुत गलत है। ऐसा नहीं होना चाहिए, प्रशासन अपना काम करे।
रामचरितमानस की चौपाई आपने भी पढ़ी होगी, दिक्कत क्या है कि जो बार बार swami prasadmaurya कह रहे हैं?
देखिए, उसे समझे नहीं है, उसका अर्थ बहुत गहन है, उसके अर्थ को समझने की जरूरत है। swami prasadmaurya जैसे अनपढ़ जाहिल गंवार लोग हैं ये, इन्हें पता नहीं है। वैसे मैं नेताओं के बारे में बोलता नहीं हूँ, लेकिन जिस बात को वो समझता ही नहीं है, जिस बात का अर्थ उसे पता ही नहीं है, उसे लेकर रोता फिर रहा है, ये उसकी मूर्खता है। बाकी उसकी मर्जी है भैया, राजनीति कर रहा है, करता रहे, करता रहे किसी को।
महाराज जी, उत्तर प्रदेश में कहा जाता है कि राम राज्य योगी की सरकार है।
नहीं, राम राज्य उत्तर प्रदेश में कहीं नहीं है। उत्तर प्रदेश में कोई राम राज्य नहीं, योगी जी की सरकार है। योगी जी अच्छे व्यक्ति हैं, हम योगी जी का समर्थन करते हैं।
बार बार हिंदू धर्म को जिस तरीके से टारगेट किया जा रहा है, आपने कभी देखा कि किसी की हिम्मत है कि किसी दूसरे ग्रंथ पे सवाल उठा के दिखाए?
नहीं है यार, हिम्मत कहाँ है, मजाक की बात कर रहे हो। किसी के बाप की हिम्मत नहीं कुरान पर सवाल उठा दे। वो ताकत भैया, वो ताकतवर है। हमारे यहाँ देहाती कहावत है एक कि पोछ की जोरू सबकी भाभी, धींग की जोरू सबकी चाची। मतलब जो ताकतवर की पत्नी होती है, ताकतवर की औरत होती है, उसका सब सम्मान करते हैं, और जो कमजोर की औरत होती है सब उससे मजाक करते हैं, सब उसे छेड़ते हैं। तो भैया ये कोई नई बात नहीं है, हिंदू कमजोर हो चुका है, कमजोरी की कीमत हिंदुओं को चुकानी पड़ रही है।
आप कह रहे हैं हिंदू कमजोर हो गया, लेकिन आजकल ट्रेंड चलता है कि हिंदू जाग रहा है।
पता नहीं भैया कहाँ जाग रहा है, हर जगह हिंदू पिट रहा है, हर जगह हिंदू मर रहा है कुत्ते की मौत, और हिंदुओं की बहन बेटियों की इतनी दुर्गति हो रही है।
आज भी निक्की यादव वाला केस देख लीजिए। तो भैया ये ये मुझे तो पता नहीं हिंदू सोशल मीडिया पर जागता है हिंदू असल में। तो सोशल मीडिया पर जाग रहा है हिंदू, बाकी तो हिंदू मरा पड़ा है।
महाराज जी क्या कमी आपको ये भी लग रही है जिस तरीके से जातिवाद में हिंदुओं को बांटा जा रहा है?
नहीं, पहले से बटा हुआ है, आज से नहीं बांटा जा रहा, पहले से हिंदू बटा हुआ है। बस नेता जो है हमारे जख्मों पर नमक छिड़कने का काम कर रहे हैं, कोर्ट में खाज कर रहे हैं नेता। जो हिंदुओं की सबसे बड़ी कमजोरी थी, नेता उसे अपने हिसाब से प्रयोग करके अपने लिए कुछ निकाल रहे हैं और वो बी, बीमारी को लाइलाज कर रहे हैं।
योगी जी की छवि हिंदूवादी नेता के तौर पे होती है, तो एक्शन क्यों नहीं लिया जा रहा?
खाली योगी जी नहीं है ना, और भी बहुत सारे लोग हैं। योगी जी तो ले ले एक्शन, लेकिन कोई और उन्हें एक्शन लेने नहीं देता। योगी जी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं और योगी जी का परिणाम भी है। आज हमारी बहन बेटी अगर उत्तर प्रदेश में सुरक्षित है वो केवल योगी जी के कारण है। तो योगी जी अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन योगी जी भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियां हैं, अब योगी जी उससे अलग तो नहीं जा सकते ना।
हम्म। महाराज जी आपने देखा होगा शुरुआत होती है बिहार से, बिहार के शिक्षा मंत्री या चंद्रशेखर वो शुरुआत करते हैं, उसके बाद उत्तर प्रदेश में आ जाती है, तो ये साजिश क्या दिखाई दे रही है?
देखिए, हिंदुओं को बेइज्जत करने की साजिश है। हिंदुओं को बेइज्जत करके वो हिंदू विरोधी वोटों के लिए काम कर रहे हैं। सभी लोग ये काम कर रहे हैं, वहाँ बिहार में भी, यहाँ भी हिंदू विरोधी वोटों को, मुसलमानों की वोट हैं और जो दूसरे हिंदुओं के शत्रु हैं उनकी वोटों को इकट्ठा करने के लिए वो हिंदुओं का अपमान कर रहे हैं। यही तो वोटों की राजनीति है इस देश में।
कल तक वो भाजपा में थे, आप मान लीजिए ऐसी क्या मजबूरी है? आपकी दिक्कत भाजपा से हो सकती है, भाजपा का बहिष्कार कीजिए, संघ से हो सकती है, संघ से संघ का बहिष्कार कीजिए, लेकिन जिस तरीके से हिंदू होकर swami prasadmaurya हिंदुओं का ही अपमान कर रहे हैं, अपने ही धर्म पे सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, अब ये, ये तो swami prasadmaurya से पूछा जाना चाहिए कि भाई क्यों वो हिंदू होकर हिंदुओं का अपमान कर रहा है। हो सकता है वो अपने आप को हिंदू ना भी मानता हो। और फिर भाई जरूरी नहीं है कि जो मतलब हिंदुओं में तो सभी हिंदू हैं भाई, हिंदुओं में ऐसे भी लोग हैं जो राम को बेच के खा गए, हिंदुओं में ऐसे भी लोग हैं जो रामद्रोही हैं, हिंदुओं में ऐसे भी लोग हैं जो राम के भक्त हैं, हिंदुओं में ऐसे भी लोग हैं जो राम से बढ़कर किसी को मानते ही नहीं। तो हिंदू हर तरह के हिंदू हैं। हिंदू चौदह सौ साल से जो ये गुलामी हम जो झेल रहे हैं, ये जो जलालत झेल रहे हैं, ये अरब के लुटेरों का जो आतंकवाद हम झेल रहे हैं, इसीलिए तो झेल रहे हैं कि हमारे अंदर ये कमियां हैं।
हम्म, मदनी साहब का बयान सुना होगा आपने, देवबंद वाले।
कौन मदनी साहब? अच्छा, अरशद मदनी, तो उसमें साहब क्या है?
हाँ। हाँ।
हाँ, मदनी का बयान सुना है हमने।
वो कहते हैं कि हमारा धर्म पहले आया था।
वो तो पागल है ना, वो उसके भतीजे ने कहा महमूद मदनी ने, वो बिल्कुल बेवकूफ़ है, उसकी बात टिप्पणी के लायक भी नहीं है, उसे धर्म की परिभाषा का ही नहीं पता, उसका तो कोई धर्म है नहीं, उनका धर्म से क्या लेना देना, उसे धर्म की कोई परिभाषा ही नहीं पता है। दूसरी बात यह है कि उसने मतलब गंवारपने की हद कर दी। चौदह सौ साल पहले से इस्लाम को कोई जानता भी नहीं था, कहीं कोई कुछ है भी। चौदह सौ साल पहले इन्होंने सनातन धर्म के मंदिरों को तोड़कर, मक्केश्वर महादेव के मंदिरों को तोड़कर, जहां हमारी तीन देवियों की पूजा होती थी, उन मंदिरों को तोड़ के अपना ये इस्लाम बनाया है।
इनका क्या मतलब सबसे प्राचीन कैसे हो जाएगा इनका? इनका तो नया धर्म है बिल्कुल।
अच्छा महाराज जी, एक बात और बताइए, जब भी आपने देखा होगा सनातन धर्म पर सवाल उठता है, किसी ग्रंथ पर सवाल उठता है, तो हिंदू सफाई देने में उतर जाता है। ऐसी क्या मजबूरी है कि हिंदुओं को सफाई देनी पड़ती है? आपने देखा कभी कोई किसी ग्रंथ पर सवाल उठाए, कोई आदमी आके सफाई देता है?
नहीं, हिंदू मूर्ख है और कमजोर है ना हिंदू। मैं बार बार कह रहा हूँ ना, हिंदू अपनी कमजोरी को झेल रहा है भाई। हिंदू कमजोर है इसलिए सफाई देता है। धर्म किसी भी प्रमाणिकता का विषय नहीं है, धर्म आस्था का विषय है, श्रद्धा का विषय है। मैं किसी को भी भगवान मानूं ये मेरा विषय है और मेरा व्यक्तिगत विषय है। ना तो मैं इसे किसी पर थोप सकता और ना ही कोई अपने भगवान को मुझ पर थोप सकता। भाई मैं किसी किताब को अच्छा मानता हूं, ये मेरी अच्छी, मेरी श्रद्धा है।
चौपाई आपने भी पढ़ी होगी, क्या आपको भी लगता है कि कुछ आपत्तिजनक है इसमें?
नहीं, आपत्तिजनक नहीं है वो एक मतलब उसे पूरे भाई एक लाइन पढ़ के आप कुछ नहीं समझ सकते इसमें क्या कहा गया है। पूरे को समझने की जरूरत है, उसके अर्थों को समझने की जरूरत है। मैं इसकी चर्चा ही नहीं करूंगा, ये विद्वानों का काम है। लेकिन ये जो विवाद करा गया ये केवल हिंदुओं को नीचा दिखाने के लिए किया गया, इसमें कुछ भी सही नहीं है।
क्या लग रहा है 2024 का चुनाव आ रहा है?
मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है, मुझे इसमें इंटरेस्ट नहीं है।
हाँ।
2024 में कोई हारे कोई जीते, मुझे इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है।
तो क्या इसी तरह की बयानबाजी चलती रहेगी 24 तक? हिंदू धर्म का अपमान होता रहेगा?
नहीं नहीं, उसके बाद भी नहीं नहीं उसके बाद भी चलती रहेगी, उनतीस तक चलेगी ये बयानबाजी।
29 तक चलेगी?
उनतीस के बाद मुसलमान प्रधानमंत्री बन जाएगा, उसके बाद ये सब बकवास करने वाले बंद हो जाएंगे, फिर हिंदुओं को कत्ल वैसे ही हो जाएगा।
आप कैसे कह सकते हैं उनतीस तक प्रधानमंत्री मुसलमान?
क्योंकि बच्चे वही पैदा कर रहे हैं भाई, हिंदुओं के बच्चे नहीं है। हिंदुओं के घर खाली पड़े हुए हैं, हिंदुओं के मोहल्ले खाली पड़े हुए हैं, हिंदुओं के गांव खाली पड़े हुए हैं, बच्चे केवल मुसलमानों के पास है। उनतीस तक उनकी जो है वोटिंग कैपेसिटी भारत की लोकतंत्र की एक तिहाई हो जाएगी, उसके बाद सब कुछ उन्हीं का होना है।
अच्छा, जिस तरीके से महंत Raju Das को जो साथ मारपीट हुई, उसके बाद Swami Prasad Maurya का कहना है कि महंत Raju Das ने मेरे पर 21 लाख रुपए का इनाम रखा हुआ था, वो उन्होंने हमला मुझ पे साजिश के तहत किया है।
देखिए मुझे तो पता नहीं महंत जी ने इनाम रखा हुआ था, लेकिन मुझे तो लगता नहीं इनाम ऐसे रखना चाहिए या कुछ, मुझे नहीं, मुझे इसके बारे में पता नहीं। बाकी ये कि हाथापाई नहीं होनी चाहिए थी, महंत जी से गलत है, हम महंत जी के साथ हैं, हम महंत जी के साथ।
ऐसे लोगों पर क्या कार्रवाई होनी चाहिए जो आए दिन हिंदू धर्म का अपमान करते हैं?
उन पर कानूनन कार्रवाई होनी चाहिए, जो भी कानून कर, कानून से जो कार्रवाई हो सके वो। और हिंदुओं को मजबूत बनना चाहिए, अगर हिंदू मजबूत बनेंगे तो कोई हिंदू धर्म का अपमान नहीं करेगा। फिर बच्चे पैदा करे, परिवार बढ़ाए, पहले तो अपना बच्चे पैदा करे और बच्चों को इस लायक बनाए कि उसके बच्चे जरूरत पड़ने पर लड़ सकें।
हिंदू मजबूत कैसे बनेगा?
अभी जो हिंदुओं का एक एक बेटा होता है वो ना तो अपने लिए लड़ सकता, ना धर्म के लिए लड़ सकता, ना परिवार के लिए लड़ सकता है। तो ये एक एक बेटे की बीमारी से हिंदू को अपना पीछा छुड़वाना पड़ेगा उसके।
महाराज जी, आप कह रहे हैं कि हिंदू बच्चे पैदा करे, हिंदू को तो महंगाई से फुर्सत नहीं, कह रहे कि महंगाई इतनी हो रही है कि बच्चे पालेंगे कैसे?
तो मर जाओ डूब के फिर। मुसलमानों के लिए महंगाई नहीं है, जिनके पास खाने के लिए रोटी नहीं है उनके लिए तो महंगाई नहीं है, और जिनके पास सब कुछ है वो महंगाई का रोना रो रहे हैं, तो मर जाओ भैया।
जाओ मरो, इसमें हम क्या कर सकते हैं फिर?
हम्म। नहीं, आपने कहा कि हिंदुओं को एक होना पड़ेगा, जागना पड़ेगा, फिर जाग।
नहीं, मैं एक ना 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 ना, जागना एक एक होने की तो मैं बात कभी करता ही नहीं।
हाँ।
एक हिंदू कभी नहीं होगा और एक होने की ज़रूरत नहीं। देखिए, हिंदू को अपने लिए लड़ना चाहिए, अपने अपने धर्म के लिए लड़ना सीखना चाहिए।
हम्म।
कुछ लोग भी सीख लेंगे तो बहुत है। सब एक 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 होने की बात तो नेता करते हैं।
हम्म। हिंदू लड़ता है तो भाईचारे की बात आ जाती है कि भाईचारा है, भाईचारा खराब हो रहा है, गंगा जमुना तहजीब है।
गंगा जमुना तहजीब तो होनी चाहिए, गंगा भी हमारी, जमुना भी हमारी। इन अरब के लुटेरों का गंगा जमुना की तहजीब में क्या है? गंगा भी हिंदुओं की है, जमुना भी हिंदुओं की है। और भाईचारे का क्या मतलब है? मुसलमानों का जो भाईचारा उसमें भी आपस में एक दूसरे को भाई मानते हैं, हमें अपना चारा मानते हैं, ये भाईचारा है। इन चीज़ों से जल्दी छोड़ना चाहिए, इन्हें छुटना, छुटकारा मिलना चाहिए।
अच्छा, जब अखिलेश यादव कहते हैं कि मैं तो श्री कृष्ण का वंशज हूँ, कहते हैं राम से मुझे कोई दिक्कत नहीं, फिर रामचरितमानस का अपमान होता है, खुद को अखिलेश यादव कहते हैं कि मैं शूद्र हूँ।
<laughs> अखिलेश कैसे शूद्र हो गया? अखिलेश पागल हो गया मना। अगर अखिलेश अपने आप को शूद्र बता रहे हैं तो अखिलेश फिर धर्म के से जानते ही नहीं है। क्षत्रिय वंश में उनका जन्म हुआ है, वो यदुवंशी क्षत्रिय है, वो शूद्र कैसे हो गए? पता नहीं यार, नेता क्या बोलते रहते हैं। नेताओं की बात पर क्या टिप्पणी करें।
राजू दास जी के साथ है।
हंड्रेड परसेंट, हर हर तरह से, हर तरह से उनके साथ हैं। उनके साथ कुछ भी गलत नहीं होना चाहिए, और कोई गलत कर रहा है तो मैं योगी जी से अनुरोध करूंगा कि वो उसे दंड दे, उचित दंड दे।